Dosto आप देख रहे होंगे यहाँ पे फ़ोन के dialer में आपको यहाँ पे एनिमेटेड वीडियो background दिख रहा होगा photo का। तो ये dialer me photo kaise laga सकते हैं, कैसे वीडियो background लगा सकते हैं फ़ोन के dialer में, मैं इस video में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए करते हैं video स्टार्ट।
Dosto आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप फ़ोन के dialer में अपनी photo kaise laga सकते हैं। तो दोस्तों आप नीचे देख रहे होंगे, आपको नीचे लेफ्ट साइड में phone dialer दिख रहा होगा, जहां पे हम फ़ोन करते हैं, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पे देखेंगे आपको इस तरह का dialpad दिखेगा। यहाँ पे आपको background में आपकी photo दिखाई नहीं दे रही है, आप खुद देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप इस dialer में अपनी photo लगाना चाहते हैं पीछे background में, तो वो कैसे लगा सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। तो video को पूरा एंड तक देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ये जो dialer है आपने देखा ये नीचे, इसको आपको यहाँ पे इधर ले आना है और लाने के बाद इसको यहाँ से रिमूव कर देना है। हमने इसको रिमूव कर दिया। अब आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद आपको सर्च करना है my photo phone dialer, ये आपको सर्च करना है और ये ऐप आपको इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में आपको नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको 10 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है। अब आप इसको डाउनलोड कर लेंगे तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपने इंस्टॉल कर लिया। अब आपको ये रहा दोस्तों कॉल फ़ोन नाम से, हम इसको यहाँ पे इस इसको यहाँ पे ड्रैग करेंगे और यहाँ पर इस जगह पर ले आएंगे। हम यहाँ पे ले आए। अब दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। हम यहाँ पे परमिशन मांगेगा तो हम वो परमिशन दे देंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे हम ऐसे इस पर टच करते जाएंगे। यहाँ पे जैसे ये बता रहा है तो हमने यहाँ पे टच किया। अब यहाँ पे आप देखेंगे नीचे लिखा हुआ है डबल टैप टू डिक्लाइन, तो हम यहाँ पे डबल टैप कर देंगे। अब ऊपर हम यहाँ पे टच करेंगे और यहाँ पे रिक्वायर परमिशन मांग रहा है, हम ओके पे क्लिक करेंगे और ये जितनी भी परमिशन है हम इसको यहाँ पे अलाउ कर देंगे। ठीक है दोस्तों, एक एक करके सबको अलाउ कर देंगे। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट फ़ोन कॉल मांग रहा है तो हम यहाँ पे कॉल फ़ोन यहाँ पे सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देंगे और नीचे फ़ोन स्टेट पे हम परमिशन दे देंगे। अब हम बैक में आएंगे। बैक में जैसे ही आएंगे इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे एड्स ऑल्सो, यहाँ पे ऐड आते हैं दोस्तों, तो ऐड को हम यहाँ से अभी हटा देंगे, स्किप कर देंगे, ऐड स्किप कर दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे, अब आप यहाँ पे dialer में लगाना, यहाँ पे dialer में लगा सकते हैं, कॉल स्क्रीन में लगा सकते हैं, कॉलर स्क्रीन में। तो हम यहाँ पे पहले कॉलर स्क्रीन में लगा लेते हैं। तो हम यहाँ पे कॉलर पे क्लिक करेंगे। कॉलर पे क्लिक किया। अब यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे हम व्यू बर ट्यूटोरियल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे इस टाइप का, तो यहाँ पे background लिखा हुआ है, background पे आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप कोई भी पिक सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मिल जाएगी। यहाँ इसके अलावा आप पिक इमेज पे क्लिक करके भी नीचे पिक इमेज पे क्लिक कीजिए, नीचे अप्लाई पे क्लिक कीजिए, प्लीज़ पिक इमेज। तो हम नीचे यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ़ोटो हम चूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे इस टाइप की फ़ोटो आप यहाँ पे नीचे अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए, ओके पे क्लिक कर दीजिए। ये फ़ोटो यहाँ पे लग चुकी है दोस्तों। यहाँ पे ऐड आएगा, ऐड को हम स्किप कर सकते हैं पाँच सेकंड के बाद में। तो यहाँ पे ये यहाँ पे लग चुकी है। अब आप देखें जब भी किसी का कॉल आएगा या आप कॉल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेप्ट और डिक्लाइन दो ऑप्शन दिखेंगे और आपकी background में फ़ोटो दिखेगी। तो हम यहाँ पे बैक में आ जाएंगे। अब बैक में आ गए। बैक में आने के बाद में फिर से यहाँ पे ऐड आते हैं। हम पाँच सेकंड बाद ऐड को यहाँ पे हटा सकते हैं। अब आप dialer में लगाना चाहते हैं तो आप dialer पे क्लिक कीजिए। हम dialer पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे नीचे ये आइकन पे क्लिक करेंगे, background पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से background पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आप गैलरी से लेना चाहते हैं तो पिक इमेज पे क्लिक कीजिए, अदरवाइज़ यहाँ पे आप कोई photo भी चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये photo आ चुकी है और यहाँ पे लिखा हुआ है अप्लाई नाउ, तो हम अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे, सक्सेसफुली अप्लाइड पे क्लिक, यहाँ पे अप्लाई सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे फिर से ऐड आता है तो हम ऐड को यहाँ से स्किप कर देते हैं। ऐड स्किप कर दिया और यहाँ पे ये अप्लाई हो चुका है। अब आप देखेंगे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा dialer में। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, अब नीचे जाएंगे। नीचे अब हम यहाँ पे जो कॉलिंग ऐप है इस पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आप देखेंगे ये dialer है दोस्तों, और dialer में आप देखेंगे background में इस टाइप का यहाँ पे इमेज दिखेगी और जो भी वीडियो इमेज आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो इमेज दिख रही है दोस्तों आपको। तो आप वीडियो इमेज यहाँ पे लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप कुछ भी डाउनलोड यहाँ पे किसी को भी कॉल कर सकते हैं यहाँ पे नंबर डायल करके। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे dialer me photo लगा सकते हैं अपनी, और यहाँ पे कॉल स्क्रीन पर भी अपनी photo लगा सकते हैं, वीडियो photo वीडियो लगा सकते हैं, यहाँ पे एनिमेटेड वीडियो देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप photo लिख दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा।